अब आपको सवागत करती हूं आज मैं आपके लिए खास रेसिपी लेके आई हूं जो कि बहुत ही फेमस है और काफी सौधिस्ट होती है जिसका नाम है दमालू जो कि काफी फेमस कीस है और आज मैं उसे एक नही तरीके से बनाने जा रही हूं तो चलिए देखते हैं कि कैसे इंग्रेडियन की जौत है पहले वह देख लेंगे तो पहले हम इसके लिए उपला हूँ आलू लिये हैं यहां प्याज लिये हैं यहां पे यहां स्वाद अनुसर नमक लेना आपको और एक चमारे हाफ चमस अब हल्दी का यूज कर सकते हैं यह जीरा मैंने लिया यहां पे यह धनिया पॉडर यह यहां पे गोटा मसाला मैंने लिया हुआ यहां पे यह धनिया पता लेना है कुछ यह यहां पे मैंने कास्मीर मिच्ट ली हुई है यह काफी अच्छा करण लाती है और यहां थोड़ से एक चमस उफ यूज करना है यह हींग यह मैंने टामाटर का यूस किया हुआ है टामाटर प्यूरी है यह यह लहसण अद्रक का फेस्ट यह दही मैंने यूस किया हुआ है यहाफ काटोरी आप बड़े ग्रपाटोरी बंड़ लें सकते हैं यह तीस पता पहले यह जो मैंने उब्रावा आलू लिया था तो शो को पहले वह में फाक्स से इसे मैं छेद ले रही हूं इस तरह से सारे में इस तरह से कर लीजिए तकी मसाला अच्छी तरह से अंदर जाए अब मैंने इसमें आलू में हलका अब हल्दी ले लीजे और लाल मिर्च जो मैंने कास्मेरी लाल मिर्च लिया हूँ है वह हल्का ले ले और अब इसे इस तरह से घुमाते हुए लटे ले लगे करेंगे इसमें अच्छा कर लिया है इसमें मैं हल्का सॉंफ डाल रहे हूं कोई हिंग डाल रहे हैं फिर जीरा एक चमस आप लें लें लिया हूं फिर यहां खड़ा मसाला खड़ा मसाला ले रहे हैं और इसे अब हरका भूल लेना है ताकि यह अच्छी तरफ पब जाए अब इसमें यह लहसान द्रग का पेश्ट्रियू मैंने यह बनाया था वोल लिया है अब यह प्याज अब इसे अब शिकर रहे हैं अब हम इसे निख्टे वी ग्रेंडर में डालके इसको मैं पीछे लें हो कर लिया है अब या जुमने रेलोय को पर पालिता राया है अब यह जो मैंने आलु लीै था बार तरह रहे हैं अब उसे हिसमें डाल बृटाय करना रहा देखेंग करनाया था और एक बाद आपको ध्यान रखना है कि आलू छोटे साइब की रहनी चाहिए बरे साइब की पर उतना अच्छा स्वाद नहीं आता है फिर वह कट कट करके बनता है ना तो उतना अच्छा आता है ना ही उतनी लुक अच्छी रखी है तो इसी तरह का आप लीजिएगा मैंने इसे अच्छी तरह से गॉल्डन ब्राओन कर लिया है लग यह निकाल लेते हैं ऊड्य रखनव यह 7 आर बस दीशपत प्याज का पेस्ट बनाए था प्याज लसन अद्रक और गड़मासाला को भूंच करके जो मैंने बनाए था इसको तो वो उसका पेस्ट ले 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 रहे हैं इसमें स्वाद अनुसार नमक ले ले रहे हैं तर्मेक पॉडर हल्दी हाफ चमस हाफ चमस यहाँ तर्मेरिक मैंने लिया है कासमेरी लालमेच ले रहे हैं अब धनिया पॉडर मैं ले रही हूँ इसमे दो चमस लिया है मैंने इसमें धनिया पॉडर अब हम इसे अच्छी तरह से मिला ले रहे हैं यह देखिए यह लगवग भूना गया है अब हम यह टेमेटो प्यूडी यहां पर इसमें डाल रहे हैं अब इसे भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे अब देखिए यह इसे हम अच्छी तरह से थोड़ा दो तीन मिनट के लिए पका ले रहे हैं यह देखिए यह लगवग अलमस्ट भूना चुकी है अब हम देखिए यह जो नहीं लिया हुआ था यह दही इसमें हल्का भी लंस नहीं रहना चाहिए अगर इसमें हल्का भी दान परीवग तो वह हमारी घृवी को फार सकता है तो इसलिए यह इसका पूरा लंस को मुझे तोड़ देना है तोड़के उसके बाद आवाम इसमें डाल रहे हैं और कंटीनु चलाना है इसमें मैंने डही डाल दिया है अब इसे हलका अब इसे चलाते रहना कंटीनु इसमें एक दम भी आपको रोकना नहीं है इसमें इदम चलाते रहना है पुरदेरी तक जब तक ये बुना ना जाए अच्छी तरह से भून लेना है अब देखिए इसका पानी पूरी तरह से सूप चुका है अब हम इसमें फ्राइ किया हुआ अलू डालेंगे तो ये वाला अलू मैं अलू रही हुआ ये ये देखिए मैं इसमें पाई डाल दिया है और इसमें दहना को ग्रेवी दरखना हुआ ऊसे आप से पाई डेलेंगे अब इसमें मैं धन्या पती ले रही हुँआ है अब हम इस हो गया है अब हम चलिए इससे देख लेते हैं देखे ये कितने अच्छी कलर आई हुई है मैंने इसे बॉल में निकाल लिया है देखे कितनी अच्छी कलर आई हुई है और इसकी टेस्ट भी बहुत अच्छी होती है आप इसे जो ट्राइ कीजिएगा और हमें ट्राइ करके बताईए आपको कैसा लगा और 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 अगर आपको कोई रेश्पी चाहिए तो मैं आप मुझे कमेंट बॉक्स के में लिखके बताईए मैं वह तेंग्स